राम राम। अब हम Vishnu Sahasranaam का Shlok 14 देखते हैं। पहला चरण, ओम विश्वम, वी आदाश व पूरा, विश्व शब्द पुराने के बाद व पे अनुस्वार, आधा म, विश्वम, वी के साथ आधा श षटकोण वाला, विष्णु के साथ आधा र, विष्णुर, व में अ मिक्स करेंगे, व श से षटकोण के साथ आधा ट, व षट कारो। पहला चरण रिपीट, ओम विश्वम विष्णुर्वषट्कारो। सेकंड चरण, भूत, भू पे बड़े उ की मात्रा और त में अ मिक्स करेंगे, भूत, भ में अ मिक्स करा भ, आधे व के साथ य पूरा भव्य, भ में वापस अ मिक्स करेंगे, भ, व के साथ आधा त, भवत, प्र, प्र का अर्थ हुआ प आधा र पूरा, प्रभु, भू में उ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे हु, प्रभु। सेकंड चरण रिपीट, भूत भव्य भवत प्रभु। पहला और दूसरा चरण साथ में, ओम विश्वम विष्णुर्वषट्कारो भूत भव्य भवत प्रभु। तीसरा चरण, भूत, बिल्कुल वही जैसे दूसरे चरण में भू को लंबा खींचना और त में अ मिक्स करना है। भूत, क के नीचे री से ऋषि की मात्रा, क्री, क्री के साथ आधा द, कृद, भू, वापस बड़ी ऊ की मात्रा लंबा खींचना और त में अ मिक्स करना है। भूत भृद, अभी पहले था कृद, भ के नीचे यहाँ पे री से ऋषि की मात्रा भ्री, भ्री के साथ आधा द, भृद, भावो। तीसरा चरण रिपीट, भूतकृत भूत भृद भावो। चौथा चरण, तीसरे चरण में ध्यान देना है कि भूत में त में दोनों जगह अ मिक्स करना है एंड कृत और भृद ये दोनों हलंत वाले अक्षर हैं, इसलिए इन दोनों में भृद और कृद ही बोलना है। चौथा चरण, भू बड़े ऊ की मात्रा लंबा खींचना है, भू ता के साथ आधा त, भूतात्मा, भूत, भू पे वापस बड़े ऊ की मात्रा भूत, त में अ मिक्स किया भा, फिर व और न दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करना है। भावन, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, भावन। चौथा चरण रिपीट, भूतात्मा भूत भावन। तीसरा और चौथा चरण साथ में, भूतकृत भूतभृत भावो भूतात्मा भूत भावनः।
पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। ओम विश्वम विष्णुर्वषट्कारो भूत भव्य भवत् प्रभुः भूतकृत भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः। एक बार वापस। ओम विश्वम विष्णुर्वषट्कारो भूत भव्य भवत् प्रभुः भूतकृत भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः। श्लोक का अर्थ देखते हैं। यहाँ से हमारे Vishnu Sahasranaam के हजार नाम, भगवान विष्णु के हजार नाम, जिनका जप करने से मनुष्य के पाप और संसार का भय दूर होता है। भीष्म पितामह पिछले श्लोक में युधिष्ठिर को बोल चुके हैं कि ये सभी नाम भगवान के गुण के द्वारा हुए हैं, जिनका जो विख्यात हुए हैं कहाँ, ऋषियों के द्वारा, उनके गीतों में, उनकी कथाओं में, महात्माओं के द्वारा जो प्रसिद्ध हुए हैं, उन्हें हम सब महान, हम सभी पुरुषों की सिद्धि के लिए, हमारे पुरुषार्थ की सिद्धि के लिए भीष्म पितामह उन भगवान विष्णु के सहस्त्र नामों का वर्णन करेंगे। पहला शब्द ओम। यहाँ पर शब्दों से अर्थ देखेंगे। ओम, ओम का अर्थ है सच्चिदानंद स्वरूप। विश्वम, विश्वम यानी इस संपूर्ण जगत के कारण रूप, मतलब जिनके कारण ये संपूर्ण जगत की उत्पत्ति होती है और जिनके कारण ही इस संपूर्ण जगत में वापस सब कुछ प्रलय होकर सृष्टि का वापस निर्माण होता है। मतलब सृष्टि की उत्पत्ति और विनाश दोनों का कारण कौन है? भगवान। इसलिए विश्वम। विष्णु, विष्णु यानी जो सब जगह व्याप्त है, हर कण कण में हमको पता है भगवान व्याप्त है, तो विष्णु का अर्थ हुआ जो सर्वव्यापी है। वषटकारो, इसमें वषटकारः इस शब्द का अर्थ हुआ कि जिनके उद्देश्य से जो यज्ञ होता है उसमें वषट क्रिया की जाती है, वषट क्रिया होती है, ऐसे यज्ञ स्वरूप। भूत भव्य भवत प्रभु, यहाँ पर तीन चीजें हैं, भूत यानी भूत, भव्य, भवत प्रभु। भवत यानी होता है होना मतलब वर्तमान, और भव्य यानी होगा यानी भविष्यकाल। भूतकाल हम लोग को सब पता है। तो तीन चीजें आ गई, भूत, भविष्य और वर्तमान। प्रभु यानी स्वामी, ठीक है, भूत भूतकाल, भव्य यानी जो होगा यानी भविष्यकाल, और भवत यानी जो हो रहा है वर्तमान काल, उसके स्वामी।
भूतकृत, इसमें भूतकृत भूत बना था ना, तो भूतकृत और भूतभृत ये दो शब्द बनेंगे। भूतकृत यानी जिन्होंने सभी भूतों की की जिससे सभी प्राणी कृत यानी हुए, तो मतलब संपूर्ण भूतों की रचना करने वाले। और भूत भृत, भृत यानी होता है पालन पोषण करने वाले, तो संपूर्ण प्राणियों का पालन पोषण करने वाले। आगे भावो, भाव यानी जो नित्य स्वरूप होते हुए स्वतः भाव रूप से जो हर समय उत्पन्न रहते हैं। भूतात्मा यानी हम संपूर्ण प्राणियों के जो आत्मा स्वरूप हैं वो। भूत भावनः यानी जो भूतों की उत्पत्ति करते हैं, भाव तो भव यानी होना, तो उनकी उत्पत्ति की, और भावनः यानी उनकी उत्पत्ति होकर और उनकी वृद्धि करने वाले। तो वापस इसमें क्या क्या नाम आए हैं इन सबको देखेंगे। यहाँ पर कुल नौ नाम आए हैं। ओम सच्चिदानंद स्वरूप, जो समस्त विश्वम संपूर्ण जगत के कारण रूप हैं, जो सर्वव्यापी हैं, जिनके उद्देश्य से मतलब जिनकी प्राप्ति के लिए यज्ञ में वषट क्रिया करती हैं वो यज्ञ स्वरूप, जो प्राणियों के भूत भविष्य और वर्तमान काल के स्वामी हैं, जो संपूर्ण प्राणियों की उत्पत्ति जिनसे होती है, जिनसे संपूर्ण प्राणियों का पालन पोषण होता है, जो नित्य स्वरूप होते हुए भी वो स्वतः मतलब उन्हें किसी को उत्पन्न करने की जरूरत नहीं होती, भावो यानी वो अपने आप उत्पन्न होते हैं। हम संपूर्ण प्राणियों के आत्मा हैं और संपूर्ण प्राणियों की उत्पत्ति और वृद्धि करने वाले हैं। इस तरह यहाँ पर भगवान विष्णु के कुल नौ नाम पूरे हुए। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।